आजाद हिंदुस्तान लाइव सच के साथ इस घटना को लेकर वकीलों में भारी आक्रोश देखा जा रहा है लखनु समित कई जिलों में वकीलों ने प्रदिशन भी किया बता दे शासन इस तर से इस मामले में SIT का गठन कर दिया गया तथा सभी से अपील की की कानून विवस्था बनाए रखे विरोध प्रदिशन के बाद बार असोसियेशन जमानिया के अध्यक्ष अधिवक्ता गुरकनात सिंग यहां तक कह गए कि यूपी पुलिस बीजेपी सरकार में बेलगाम हो गई है उन्होंने कहा कि इस घटना के बाद एक बार फिर वकीलों में भारी आक्रोश देखने को मिल रहा है यूपी बार काउंसल के अहवान पर प्रदेश बरके अधिवक्ता गन नियाएक क्यारीय से बिरक्त होकर प्रदेशन कर रहे हैं इसमें इलाबाद हाई कोट के वकील भी शामिल है राजधानी लखनों में भी वकीलों ने जम कर हंगामा काटा अलीगर के बाद लखनों में पुलिस और वकीलों के बीच जड़ब का मामला सामनी आया सिंग ने कहा लखनों के नराज वकीलों ने इतना तक कह दिया वकीलों की सुरकषा के लिए कोई कारिवाई नहीं हुई यूपी सरकार और शासन प्रशासन वकीलों की कोई सुध नहीं ले रहा यहां तक की वकीलों के खलाफ फर्जी मुकद में लगाय जा रहे हैं जब वकील अपनी मांगों को लेकर प्रदिशन कर रहा है तो उसको मारा पीटा जा रहा है। हापुर की घटना को लेकर जमानिया और सेवराई के अधिवक्ताओं ने सलक पर उतर कर जुलूस के माध्यम से विरोध प्रदिशन किया। बार असोसीशन जमानिया के अध्यक्ष गोरकनाथ सिंग ने बताया कि पत्रक के माध्यम से हम लोगों ने शासन प्रशासन को 48 घंटे का समय दिया था कि हापुर के कप्तान और शेत्राधिकारी का अस्थानन्द कर दिया जाए। इसके साथ ही जितने भी दोशी पुलिस कर्मी हैं उनके खिलाफ कारिवाई की जाए। को कि अढू हैं और भी हो जाए।